बिहार का नमर वन यूट्यूब चानल बन चुका है। जब नितीश कुमार एक अने मार्ग में शिफ्ट हो चुके हैं तो ऐसी कयास लगाई जा रही है कि अब खूब फैसले एक के बाद एक बिहार देखेगा प्रशाशन में तो फिर बदल होगा हीं साथी साथ जो चुनावी रण नीती है उसको लेकर भी फैसले तेज होंगे। हाई कोट के बंगलों को लेकर सुधा संग्यान लेने के बाद जो साथ सर्कुलर रोड का बंगला है वो बिहार के मुख्य सचीर यानिकी दीपक प्रशाद के नाम पर अवंटित कर दिया गया है इसको कुछ दिन के लिए बढ़ाया गया क्योंकि एक अने मार्ग में मरम्मत का कारे चल रहा था तो नितीश कुमार साथ सर्कुलर रोड में रह रहे थे लेकिन अब वो वापस शिफ्ट हो चुके हैं इसी लिए खबरों की बाजार में यह बाते भी गर्म हैं कि अब नितीश कुमार पूरे एक्शन में दिखेंगे एक सवाल और कि इस बार प्रशान क गरम कुछ इस प्रकार से होने लगी क्योंकि नितीश कुमार वापस आ गए हैं एक अने मार्ग में जब तेजस्वी के बंगले पर सरकार की नजरे गड़ी तो हाइकोट ने एक मामला स्वधा स्वधा स्वंग्यान में लिया यह था पूर्मुख्यमंत्रियों को आवंटित बंगलो का मामला उसके बाद अब जब एक अने मार्ग में मरभब्ब का कारे पूरा हुआ है तर नितीश कुमार वापस एक अने मार्ग शियुफ्ट हो गए इतिहास कुछ ऐसा है कि 2014 में जब नितीश कुमार ने मुख्यमंत्री पत्ज से इस्तीफा दिया और जीतर नाम आप मांजी मुख् मंख्य मंत्री की गदी समाली मगर जो पूर मंख्य मंत्री के नाते साथ सर्कुलर रोड का बंगला आवंटित था वो उन्हीं के नाम पर रहा जीतन रामांजी वापस अपने घर 12 M स्टैंड रोड पहुंच गए जिसमें वो जब विधायक बने हैं तभी से रह रहे हैं अब मुख्य मंत्री के नाम पर भी उन्हें वहीं बंगला आवंटित है जब हाई कोड के स्वता संग्यान के बारे में हमने उन्हें से पूछा था तो कहा कि मुझे टेंशन नहीं है यह तो पहले से मेरा ही था और मंत्री के भी नाते रहा फिर पूर मुख्य मंत्री के भी नाते यही है छोड़ने को कहेंगे तो छोड़ देंगे बरहाल इन तमाम सियासत के बीच अब बदलाव क्या होने वाला है एक से छे मार्च के बीच अचार सहीता लागू हो जाएगी चुनाबों का ऐलान हो जाएगा जो बड़े फैसले हैं वो उससे पहले ही किये जाने है तो प्रशान्त किशोर का वार रूम कहां तयार होगा 2015 के चुनाब में तो प्रशान्त किशोर ने यहीं से खूब काम किया था माहौल ऐसा बन गया कि महागटबंधन ने जीत हासिल की जदियू का परफॉर्मेंस भी खूब बढ़िया रहा पॉलिटिकल स्टाटजिस्ट अपने काम को पूरा करने में कामयाब हुए थे गाओं गाओं जिलो जिलो तक यह खबरे पहुच गहीं थी कि नितीश कुमार बढ़िया काम करते हैं और फिर से एक बार हो बिहार में बाहार हो नितीश कुमार हो ऐसा ही कुछ हुआ मगर इस बार तो संकट प्रशांत किशोर के वार रूम पर भी है और अब तो पॉलिटिकल स्टाटजिस्ट नहीं है भाई जदियू के रास्ट्रिय उपाध्यक्ष है जदियू के भीतर है तो मसला भी पहले जैसा नहीं है अब तो जदियू का जो प्रपरटी है अधिकार है कार्याल है उसमें उनका चेमबर बन सकता है मिल सकता है लेकिन अलग से वार रूम जो वो स्टाटजिस्ट के नाते हासिल किया करते थे मुश्किल आ गई है उस पर अभी तक साथ सर्कुलर रोड में बैटकर प्रशांत किशोर बकूबी युवाओं से मीटिंग ले रहे थे जिलों की टीम से मीटिंग ले रहे थे हर किसी को टाइम दे रहे थे टीम प्रशांत किशोर का निर्मान किया गया था लोग उनके नमबर पर कॉल करके उनसे जुड़ते थे उसके बाद वापस कॉल बैक आता था और एक समय दिया जाता था जब जदियू के राश्ची उपाद्यक्ष प्रशांत किशोर उनसे मिला करते थे अब टीम प्रशांत किशोर का ये काम कैसे चलेगा कैसे वो मीटिंग्स होंगी जिसमें उनका मोटिव पूरा हो रहा था जिलो जिलो में गाओं गाओं में तहसील लेवल पर लोगों से जुड़ने का उन्हें नेता बनाने का उन्हें राजनीती में सक्रिय रूप से लाने का मकसद सिर्फ एक था कि जदियू बेटर परफॉर्मेंस करे और आगे भी कुड़सी पर काबिज रहे अमित शाह के कहने पर प्रशांत किशोर को एहम जिम्मेदारी तो दे दी या उसे जिम्मेदारी को पूरा करने के लिए जगह की भी आवश्यक्ता होगी ये तो बात हुई जदियू के उपाध्यक्ष और साटिजिस प्रशांत किशोर के प्लैनिंग की जो नए डिजिटल तरीखे के बैनर्स पोस्टर्स वो लगाया करते थे पूरे बिहार में डिजाइन किया करते थे सीडीज बनाई जाते थी चीजों का ब्रैंडिंग किया जाता था साइकल पर जदियू के तीर का निशान नजर आता था गाउं गाउं तक लोग उस पर अवेरनेस कर आते थे डिजिटली तो यह सब चली रहा है लोगों से भी पूछा जा रहा है क्या आप फेसबुक ट्व सीडियू के वारूम पर भी है कि आखिर कहां वो बनता है या किसी अलग जगह को हायर कर उनकी टीम को बिठाया जाता है नितीश कुमार क्या करेंगे नेताओं की फौज तयार करेंगे जो जगह जगह जाकर मोटिवेट करेंगे प्रोजसाहित करेंगे और उन बातों को फै रही है प्लानिंग इधर भी करनी बहुत जरूरी है बहुत मजबूत करनी जरूरी है क्योंकि इस बार मोधी महारहर थोड़ा कमजोर तो हो ही चुका है पर नितीश कुमार साथ हैं देखना होगा कि सुशाषन बाबू जो कभी सुशाषन बाबू कालाते थे उनका जलवा चल पाता है या नहीं एक दौर और बचा है बचा है ट्रांसफर पोस्टिंग का दौर इसमें सबसे बड़ा फैसला होना है बिहार के डीजीपी को लेकर कानून विवस्था चुनावों के जो फैसले होते हैं चुनावों के जो रिजल्ट होते हैं उस पर बहुत असर करती ह है 31 जनवरी को डीजीपी केस दिवेदी का कारेकाल समाप्त हो रहा है असमंजस की स्थिती बिहार में इस बात को भी लेकर है कि अगले डीजीपी कौन बनने जा रहे हैं लेकिन खबरे यह भी आ रही हैं कि डीजीपी केस दिवेदी को छे महीने का एक्स्टेंशन देकर हुद कम बचेगा फैसले हो नहीं पाएंगे तो हो सकता है कि extension मिल जाए कारेकाल को आगे बढ़ा दिया जाए क्योंकि केस दिवेदी का कारेकाल अब खतम होने वाला है उन्हीं के अंडर में चुनाब हो तो ठीक होगा एसा कही ना कही एक प्रस्पेक्टिव बना है तो बाते आ रही हैं कि उनके उनको extension देकर कारेकाल आगे बढ़ाया जाए दूसरी ओर केंदर में 10% सवर्णों को आरक्षन लागू हुआ बिहार में भी लागू होना है नितिश कुमार कह चुके हैं कि जो कानूनिक दावपेच हैं उन पर हमारी पार्टियां हमारी पार्टि चर्चा कर रही है और जल्दी ही उसे बिहार में भी लागू कर दिया जाएगा लेकिन एक सचे मार्च तक जो ऐलान होने है उससे पहले हो पाना जरूरी है एक बार चार सहीता लग गई तो आप ऐसे फैसले नहीं कर पाएंगे ट्रांसफर पोस्टिंग्स और भी है जो भी पीएससी से पुलीस वाले आईपीएस बने हैं उन्हें भी पोस्टिंग्स देनी है उन्हें भी जगा जगा पर सेटल करना है और अब जब चुनाव नजदी के तो कहीं न कहीं यह सारी पोस्टिंग्स चुनाव को ध्यान में होंगी DM, SP, SDO, तमाम जो विभाग के लोग हैं उनके भी transfer postings का एक दोर चलेगा सबको priorities के हिसाब से postings दी जाएंगी और चुनाव दिश्पक्ष्टा से कराने की भी एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी है जिसको लेकर कि अभी जब पटना पहुचा बिहार भर में दोरा किया और उसके बाद उस meetings के आधार पर यह आदेश जारी किया गया है कि वीवी पैट का भी इस्तमाल हो बिहारी नइबल के पुरे देश में और चुनाफ बहादी निश्पक्षता के साथ हो जो सीजी थे चीफ एलेक्टरोल कमिशनर उन्होंने कहा कि ईवी एम को फुटबॉल ना बनाया जाए यानि कि जब नतीजे प्रतिकूल नहीं होते हैं तो सारा आरोप ईवी पड़ लगा दिया जाता है इसको लेकर के उन्होंने दावा किया कि इवीम सही काम कर रही है आपके लिए जागरुकता फैलाने के लिए भी कई सारी टीमें बनाई गई हैं कहा गया है कि मतदान जरूर करें अपने विचारधारा अपने नेता अपने लोग किसी भी आधार पर मगर अपने मत की शक्ती का प्रयोक करें जो वोटिंग बूट से उन पर जाए अपने अनुसार जो पार्टी पसंद आए उसका बटन दबाएं इससे लोगतंत्र मजबूत होगा कोई दिक्कते आती हैं इसको लेकर आप कंप्लेंस भी कर सकते हैं हर तरह की ववस्ता है अब तो जमाना डिजिटल है तो हमारी भी कोशिश रहती है कि जो असमाजिक काम चुनाव को लेकर होते हैं उन्हें रोकने का प्रयास किय जाए आपके मदद से और और जो प्रशाशनिक विवस्ता है उनकी मदद से ताकि लोगतंत्र को और मजबूती मिले अब जब कुछी दिनों में चुनाव का एलान होना है तो नितिश कुमार सरकारी कारियों के साथ साथ ज्यादा ध्यान इस बात पर भी देंगे कि पार्ट चीजे हैं वो होंगी सरकारी काम से जादा पॉलिटिकल काम क्योंकि सत्रा सत्रा च्छे का फॉर्मूला दो तय हो गया है भाजपा जदियू सत्रा सत्रा लोजब पाच्छे मगर कि सीट पर कौन अभी यह तय नहीं हुआ है यह तय करना भी वक्त रहते बहुत जरूरी है कह कहीं ना कहीं महागटबंधन का भी इंतजार हो रहा है अब तो रैलिया भी होनी है इसको लेकर के नितीश कुमार जादा टाइम दने वाले हैं और इसलिए हम कह रहे हैं कि जब एक अने में शिफ्ट हुए हैं तो बिहार में बवाल भी होंगे बवाल किस बात के राजनीति रहें उसे और मजबूत बनाएं अपनी मत की शक्ती का प्रयोक करें लाइफ सीटीज को इसी तरफ यार और अश्रवात देते रहें ताकि हम बने रहें बियार के नमबर वन यूट्यूब न्यूस चैनल आज बियार की बात में बस इतना ही आप हमारे फेस्बूप पेज को लाइक करें अगर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर लें आपका शुक्रिया